वाइफाई अपने आप बंद हो जाता है जब भी आप अपने मुबाइल के वाइफाई को किसी होटफोट से या किसी अधर वाइफाई डोंगल से कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे जो आपका वाइफाई है कनेक्ट तो हो जाता है उसके बाद फिर जस्ट वो एकदम बंद भी हो जाता है अगर आपको ये ओन ओफ की प्रोबलम आ रहica है तो कैसे आप इस प्रोबलम को सोलो करेंगे आज किस रीडेम में आपको कुछ यूजबुल स्टैप्स बताऊंगा उनी स्टैप्स को आप फॉलो कर्ये तो यहां पर देखी तूसे हैं तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल कर देना है क्योंकि कुछ स्साटर्ट करते ही कुछ सुल हो जाती है अगर सिन्ट करने से आपको वाइखाई जाती है थो बहुत अच्छी जाती है अगर भी आपकी क्या प्रॉब्लम फे si इस अप 101 परसेंट आपकी प्रोब्लम हो जाएगी आपके पास से कोई सब मुबाइल की मैं सेटिंग्स में चले जाना है और यहां पर आपको एक ओप्सन देखता है अबाउट डिवाइज करके यहां पर आपको चेक यह सिस्टम सोफ्ट्वेयर अपडेट ठीक है जो मैं बता रहा तो मेरा तो यहां पर वर्जन अपटू डेट आप देख सकते हैं आपके में भी अगर अपटू डेट होगा तो अपटू डेट दिख जाएगा उसके बाद नैक्स सिस्टेप एक ओर है उसमें आपको क्या करना है आपको अपने मुबाइल की मैं सैटिंग्स में चले आना ह है और यहां पर अब आपको अपस करके और दिखेगा इस पर चले जाना है वाइफाई सेच करेंगे तो वाइफाई बैक प्रिस्टोर आ जाएगा इस पर क्लिक करें अगर आपके मुवाईल में force stop वाला option आपको दिखता है highlight तो इस पर किलिक करके से force stop कर देना है अगर आपके में force stop highlight नहीं दिख रहा है तो यहां पे अगर आपको data enable का कोई option दिखता है background data enable करके तो उसको enable कर देना अधरवाइस आपके में कोई ऐसा option नहीं दिख रहा है तो यहां से बैक कर लेना बस यहां पर इतनी settings हमें करने थी अब यहां पर आपको एक काम और करना है अपने smartphone के status वार में एक option देखता है GPS location का ठीक है तो अगर यह problem आपको बार बार फेस करनी पड़ रही है तो आप यहां पर GPS location वाला जो option है उसको अनेवल कर दीजिए क्योंकि जब भी आप Wi-Fi को करेक्ट कर रहे हैं तो आप लोकेशन को भी अनेवल करके रखिए हो सकता है कि एक बार आप करके देखिए इससे भी जो है आपकी प्रोब्लम हो जाएगी ठीक है और अब यहां पर बचता है लास्ट और जो काफी की यूजफूर स्टैपस है जो सभी बंदों की प्रोब्लम को सोल्व कर ही देगा जिसे मास्टर स्टैप बोलते हैं तो उसमें आपको अपने मुवाइल की मैन सेटिंग्स में फीर से जाना है और यहां पर एक सर्च बार दिखता है उपर ही इस पर क्लिक करना और यहां पर सेटिंग्स रिसेट कराऊंगा जिनसे आपकी वाइफाई वाली प्रोब्लम जड़ से खतम हो जाएगी तो आपको यहां पर मैच करना अपने फोन में या तो रिसेट आल सेटिंग्स आ रखा होगा या रिसेट नेट्रोक सेटिंग्स आ रखा होगा दोनों पर से किसी पर प्लिक करेंगे तो यहां पर आपको reset network settings दिख जाएगा इसे ट्रेट्रोग settings पर क्लिक करेंगे तो आपका जो मुबाइल है जो आपने पैटरन लोग लगा रखागा वह आपको डाल देना है तो यहां पर मैं डाल देना हूं पैटरन लोग और आपको okay कर देना है उसके बाद reset network settings पर क्लिक कर देना है आपका मुबाइल का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा only यहां पर पढ़ भी सकते हैं reset wi-fi bluetooth and mobile network settings यहां पर wi-fi से रिलेटिड सभी settings bluetooth से रिलेटिड और mobile internet से रिलेटिड सभी settings as it is new हो जाएंगी जैसे company से new mobile आता है और यही step काफी है आपकी इस problem को सुरू करने के लिए I hope इस वीडियो में दे गई जानकरिया आप अच्चे से समझ गए होंगे